वेलकम बच्चों, हम लोग चैप्टर 8 तक पार कर चुके हैं और इसके बाद यूनिट 2 शुरू होता है। इसमें फूड के बारे में बतलाया गया है, भोजन के बारे में बतलाया गया है। ये क्लास 5 का साइंस बुक है, चैप्टर 2.1, और इस चैप्टर का नाम है When Food Gets Spoilt, भोजन कब खराब हो जाते हैं, इसके बारे में दिया हुआ है। ये चैप्टर काफ़ी लंबा है, हम लोग इसमें बिना देर किए आज का वीडियो शुरू करते हैं। मैं दुलार चंदा स्वागत करता हूं आप सभी का एक नए वीडियो में एक नए चैप्टर के साथ। और आइए हम लोग इसको पढ़ना शुरू करते हैं। Food can be eaten raw और कुक्ड। हम लोग भोजन को कच्चा खा सकते हैं या पका के भी खा सकते हैं। If it is not stored and handled properly it gets spoiled by the attack of micro organisms like bacteria and fungi. यदि इसे सही ढंग से रखा या संभाला ना जाए तो सूक्ष्म जीवों के द्वारा यह खराब हो जाते हैं, जैसे कि बैक्टीरिया या फंगी के द्वारा। Micro organisms require air, water and warmth to grow. सूक्ष्म जीवों को वृद्धि करने के लिए हवा, पानी और गर्मी की आवश्यकता होती है। What are signs of spoiled food? खराब भोजन के क्या निशानियाँ होती हैं? The common signs of spoiled food are. खराब भोजन के कुछ सामान्य निशानियाँ होती हैं। डिकलरेशन, रंग में बदलाव होना। The colour of food usually change to green, black और ब्राउन। सामान्यतः भोजन का रंग हरा, काला या भूरे रंग में बदल जाता है। ऑर्डर, बदबूदार होना, उसमें दुर्गंध आने लगता है। The food has a foul smell, भोजन से दुर्गंध आने लगता है। सॉरिंग, खट्टापन हो जाना, उसमें खट्टा स्वाद आ जाता है। The food taste sour, भोजन का स्वाद खट्टा हो जाता है। स्लिमीनेस, स्लिमीनेस चिकनापन आना, वो चिपचिपा महसूस होने लगता है छूने से। A number of germs increase on the food makes it sticky and slimy. भोजन में रोगाणुओं के बढ़ जाने से भोजन बदबूदार और चिपचिपा हो जाता है। How can food be preserved? भोजन को कैसे संरक्षित रख सकते हैं? Food can be preserved from getting spoiled by preventing it properly. भोजन को सही तरीके से संरक्षित करके हम उसे खराब होने से बचा सकते हैं। Food preservation is the process by which food is stored for a long time. संरक्षण वह प्रक्रिया है जिससे भोजन को लंबे समय तक सुरक्षित रखा जा सकता है। मेथड ऑफ फूड प्रिजर्वेशन, भोजन को संरक्षित या परिरक्षित रखने की विधि। ड्राइंग मतलब सुखा देना, किसी भोजन को जब सुखा के रखते हैं तो उसको ड्राइंग बोलते हैं। This method helps to remove the water content in the food. इस विधि के द्वारा भोजन में मौजूद पानी को हटा दिया जाता है।
This prevents the growth of micro organisms. इससे सूक्ष्म जीवों की वृद्धि रुक जाती है। Wheat, rice, pulses are preserved in this way. गेहूं, चावल, दाल को इसी विधि द्वारा सुरक्षित रखा जाता है। फ्रीजिंग, फ्रीजिंग का अर्थ होता है उसे अत्यधिक ठंडा कर देना या जमा देना। Bacteria can not grow at low temperature, they need warmth to grow. Bacteria कम तापमान में नहीं बढ़ पाते, उसे बढ़ने के लिए गर्मी की आवश्यकता होती है। Hence keeping food in refrigerator or a deep freezer keeps it fresh for a long time and prevents it from getting spoilt. इसलिए भोजन को रेफ्रिजरेटर या डीप फ्रीजर में रखने से इसे लंबे समय तक खराब होने से बचाया जा सकता है। Meat, eggs, cooked food and vegetables are stored in this way. Meat, अंडा, पका हुआ भोजन और सब्जियों को इस प्रकार से सुरक्षित रख सकते हैं। बॉइलिंग, बॉइलिंग का अर्थ है उबालना। बॉइलिंग किल्स जर्म्स, उबालने से रोगाणु मर जाते हैं। Milk is boiled to kill germs, दूध के रोगाणुओं को मारने के लिए इसे उबालते हैं। Water is also boiled at high temperature to make it safe for drinking. पानी को पीने लायक सुरक्षित बनाने के लिए इसे भी उच्च तापमान में उबाला जाता है। लुइस पास्चर, लुइस पास्चर एक वैज्ञानिक थे और उन्होंने इस विधि का खोज किया था, तो उन्हीं के नाम से पाश्चराइजेशन इस विधि का नाम दिया गया है। Discovered a method of preserving milk by boiling the milk and then cooling it quickly. दूध को संरक्षित करने की यह विधि खोजा गया है। दूध को उबालकर तुरंत ठंडा कर दिया जाता है। The sudden change in temperature kills the germs present in milk. तापमान में तुरंत बदलाव होने से दूध में मौजूद रोगाणु मर जाते हैं। This method is known as pasteurization. इस विधि को पाश्चुरीकरण कहा जाता है। इसके बारे में यूट्यूब में और भी वीडियो हैं, आप उसको देखकर डिटेल जान सकते हैं। वैक्यूम पैकिंग, निर्वात पैकिंग। वैक्यूम पैकिंग जिससे हवा निकाल दिया जाता है, जिस पैकिंग में पैकेट से कम्प्लीटली हवा को बाहर निकाल दिया जाता है, उसको वैक्यूम पैकिंग बोला जाता है। The method involves packing food in a packet that has no air in it. Packet को पैकिंग करने की यह विधि भी भोजन संरक्षण में शामिल है। Since there is no air, no micro organisms can grow. हवा नहीं रहने के कारण सूक्ष्म जीव वृद्धि नहीं कर पाते। This type of packing is used for cheese etc. Paneer और अन्य दूसरी चीज़ों को इसी तरह से पैक किया जाता है। कैनिंग, कैनिंग का अर्थ है भोजन को डिब्बे में बंद करना, डिब्बे में बंद करके सुरक्षित करना उसको।
This method involves heating food to kill germs. यह विधि भोजन संरक्षण में शामिल है जिसमें भोजन को गर्म करके रोगाणुओं को मार दिया जाता है। Then preservatives are added to it and it is sealed in cans. फिर इसमें परिरक्षित पदार्थ इसमें मिलाया जाता है और इसे डिब्बे में सील कर दिया जाता है। Fruits, sweets and some vegetables are carried. फल, मिठाई और कुछ सब्जियों को इस प्रकार पैक करके दूसरे जगह ले जाया जाता है। एडिंग प्रिजर्वेटिव्स, इसका अर्थ है कोई ऐसा पदार्थ जिसको मिलाकर भोजन को सुरक्षित किया जाता है। Salt, sugar and vinegar are commonly used preservatives. सामान्य रूप से परिरक्षित करने के लिए नमक, चीनी या सिरका का उपयोग किया जाता है। विनेगर का अर्थ होता है, हिंदी में इसको सिरका बोला जाता है। Fruits and vegetables are picked and preserved with salt, sugar and vinegar. फलों और सब्जियों को जमा करके नमक, चीनी या विनेगर से सुरक्षित किया जाता है। Certain chemicals are also used to preserve food. भोजन को संरक्षित करने के लिए कोई अन्य रसायन भी उपयोग किया जाता है। Food is precious and should not be wasted. भोजन बहुमूल्य है, इसे बर्बाद नहीं करना चाहिए। Preserving food properly prevents from spoilage and hence it does not get wasted. भोजन को हमें ठीक से संरक्षित कर रखना चाहिए जिससे यह खराब होने से बच सके और इसकी बर्बादी ना हो सके। Who produces the food we eat? जो भोजन हम खाते हैं उसे कौन उगाता है? Farmer is a person who owns and manages a farm. किसान वह व्यक्ति होता है जो खेत का मालिक होता है और उसका प्रबंधन करता है। Agriculture is the main occupation. कृषि उसका मुख्य पेशा होता है। What did people grow earlier? लोग पहले क्या उगाते थे? Earlier people used to eat fruits and used berries that grow in the forests. प्राचीन लोग फल और बेरीज खाने के लिए उपयोग करते थे जो जंगलों में उगते थे। When they settled at one place, they started growing crops which gradually led to farming of a variety of crops like wheat, barley, maize and sugarcane. जब वे एक जगह में बस गए फिर वे फसलों को उगाना शुरू किए। यही धीरे धीरे खेती का रूप ले लिया और अनेक प्रकार के फसल उगाए जाने लगे, जैसे कि गेहूं, जौ, मकई और गन्ना। It is believed that early man might have thrown some seed on the ground without imagining its outcome. ऐसा विश्वास किया जाता है कि प्राचीन लोग कुछ बीजों को बिना कुछ सोचे समझे फेंक दिए होंगे, उन्हें नहीं लगा होगा कि यह उगेंगे।
But when they saw plants growing from those seeds and bearing fruits, they learned the art of growing crops. लेकिन जब उन लोगों ने देखा उन बीजों से पौधे उगते हुए और फल लगते हुए, तब उन लोगों ने फसल उगाने की कला सीखी होगी। How are hunger and disease related? भूख और बीमारी किस प्रकार एक दूसरे से संबंधित है? Many diseases are caused when people do not get enough food to eat और do not eat the right kind of food. कई प्रकार की बीमारियों के कारण होते हैं लोगों का पर्याप्त भोजन ना लेना या सही प्रकार के भोजन ना लेना। Deficiency disease is a disease that occurs due to deficiency of nutrient in diet. अपूर्णता बीमारी वह बीमारी है जो भोजन के पोषक तत्वों की कमी से होता है। Malnutrition is a condition that occurs when a person does not get enough good, यहाँ पे गुड नहीं होना चाहिए था, फूड होना चाहिए था, enough food to eat. Misprinting है। कुपोषण की स्थिति तब होती है जब कोई व्यक्ति को पर्याप्त भोजन नहीं मिलता। Protein and carbohydrate deficiency, protein और कार्बोहाइड्रेट की कमी होना। Carbohydrates provide energy while protein helps in growth and repairing of damage cells. Carbohydrate से हमें ऊर्जा प्राप्त होती है, जबकि प्रोटीन हमारी शारीरिक वृद्धि और हमारे शरीर में नष्ट होने वाले कोशिकाओं के स्थान पर नए कोशिकाएं बनाते हैं या उसका रिपेयर करते हैं। मरस्मस ये एक बीमारी है। यह बीमारी प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट की कमी से एक साल से कम उम्र वाले बच्चों को होती है। As a result the child has stunt growth, wrinkled skin and suffers from diarrhoea frequently. इसका परिणाम यह होता है कि बच्चे का विकास रुक जाता है, त्वचा में झुर्रियाँ पड़ जाती है और वह बार-बार डायरिया से पीड़ित होता रहता है। The disease can be cured by giving a diet rich in carbohydrate and protein. इस बीमारी को ठीक किया जा सकता है यदि हम उसे कार्बोहाइड्रेट और प्रोटीन युक्त भोजन दें। क्वाशिकोर, यह भी बीमारी है, उसी की तरह है kwashiorkor. This disease also occurs due to the deficiency of carbohydrate and protein in diet. यह बीमारी भी प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट की कमी से होता है। It is common in children who have not been breast fed properly. यह बच्चों में होने वाली आम बीमारी है जिसे सही से स्तनपान नहीं कराया जाता।
जिन बच्चों को उनकी माँ ठीक से दूध नहीं पिलाती है उसमें ये बीमारी देखा जाता है, kwashiorkor. The child has low appetite, swollen belly and reduce growth. ऐसे बच्चों को कम भूख लगता है, फूला हुआ पेट होता है और उसका विकास धीमी हो जाता है। Child should be fed pulses, eggs, skimmed milk, porridge etc. ऐसे बच्चों को दाल, अंडा, मक्खन वाला दूध, खिचड़ी इत्यादि देना चाहिए। यहाँ पे एक चार्ट बना के दिखाया गया है, deficiency disease, their importance and sources to cure them. कमी के कारण जो बीमारियाँ होती है और उसको हम ख़त्म करने के लिए क्या-क्या चीज़ लेना चाहिए, जैसे कि विटामिन ए की कमी से क्या होता है, नाइट ब्लाइंडनेस होता है और healthy eye and good skin, इसके रहने से ये हम उसका स्वास्थ्य ठीक रहता है, आंखें ठीक रहता है, हेल्दी आइज एंड उसका स्किन अच्छा रहता है, झुर्रियाँ उसमें नहीं पड़ती है। इसके कमी से नाइट ब्लाइंडनेस हो सकता है और इसको ठीक करने के लिए हमें कैरोट, स्पिनच, फिश, मैंगो इस तरह की चीज़ें खानी चाहिए। तो यहाँ पे आप पूरी चार्ट देख सकते हैं, आपके पास बुक है, आप उसको डिटेल में पढ़ सकते हैं और हम लोग इसके आगे बढ़ते हैं। What is balance diet? संतुलित आहार क्या है? To stay healthy and to grow well it is important to eat a diet that contains all the nutrients in the right proportion. स्वस्थ रहने और अच्छी वृद्धि के लिए यह बहुत ही महत्वपूर्ण है कि जो भोजन हम लें उसमें सही अनुपात में पौष्टिक तत्व होने चाहिए। A balance diet is one that contains all the nutrients, water and roughage in right amount. संतुलित आहार वह होता है जिसमें सभी जरूरी पोषक तत्व, पानी और रफेज सही मात्रा में मौजूद होता है। Water helps to regulate the body temperature, helps in digestion and is a part of digestive juices. पानी शरीर के तापमान को नियंत्रित रखता है, खाना पचाने में और पाचक रस बनाने में मदद करता है। Roughage is the fibres present in the food. Roughage fibres के रूप में भोजन में मौजूद होता है। रफेज मोटा चारा को बोला जाता है, जिसमें जो छिलका होता है, जैसे चना का छिलका हो गया, सेब का छिलका हो गया, इस प्रकार की चीज़ें रफेज होती है और रफेज में फाइबर होता है जो हमारे बॉडी के लिए आवश्यक होता है। It has no nutritive value but help the body to eliminate waste. यह पोषक तत्व के रूप में नहीं आता, परंतु यह शरीर के गंदगी को बाहर निकालने में मदद करता है। A balance diet varies according to age, gender and the type of work a person does. संतुलित आहार उम्र, लिंग और काम करने वाले व्यक्ति के अनुसार अलग-अलग हो सकता है। So it is important to think before eating. इसीलिए खाने से पहले विचार कर लेना आवश्यक है। It is very important to eat the right kind and quantity of food to stay healthy. यह बहुत ही महत्वपूर्ण है कि स्वस्थ रहने के लिए हमें ठीक प्रकार का भोजन और सही मात्रा में खाना चाहिए।
Our mouth, हमारा मुंह। We eat different kinds of food to get energy and to grow well. हम लोग ऊर्जा पाने और सही वृद्धि के लिए विभिन्न प्रकार के भोजन खाते हैं। But the food we eat can not be used by body as it is. लेकिन जिस प्रकार भोजन हम लोग खाते हैं हमारा शरीर उसे उसी प्रकार उपयोग नहीं कर लेता। It has to be broken into simpler forms that our body can use. इसे उपयोग करने के लिए हमारा शरीर इसे सरल रूप में तोड़ देता है। The breaking down of food into simpler forms is called digestion. भोजन को सरल रूप में तोड़ देना पाचन कहलाता है। How is food broken down in simpler forms? भोजन को सरल रूप में कैसे तोड़ा जाता है? Digestion starts in mouth itself. पाचन क्रिया मुंह से ही शुरू हो जाता है। Mouth consist of the following parts. मुंह में निम्नलिखित भाग शामिल होते हैं। टंग, जीभ। It is a muscular organ that helps to move the food in the mouth and taste it. यह एक मांसल अंग है जो भोजन को इधर उधर चलाने में, स्वाद पता करने में मदद करता है। It has taste buds that help to identify four tastes, sweet, salty, sour and bitter. इसमें स्वाद तंतु होते हैं जो चार प्रकार के स्वाद को पहचानने में मदद करता है, जिसमें से मीठा, नमकीन, खट्टा और कड़वा है। टीथ, टीथ का अर्थ है दांत। They give shape to the face and help to break down food. ये हमारे चेहरे को आकार देता है और भोजन को टुकड़े करने में मदद करता है। There are four kinds of teeth that perform different functions. दांत चार प्रकार के होते हैं, ये सभी अलग-अलग कार्य करते हैं। Incisors helps to bite food, canines tear food, premolars chew it and molars grind the food. Incisors भोजन को काटने में मदद करता है, कैनाइंस भोजन को चीरने में, प्रीमोलर चबाने में और मोलर भोजन को पीसने में मदद करता है। सलीवा, सलीवा का अर्थ है लार। Saliva is a liquid that is secreted from the salivary gland. लार एक प्रकार का तरल है जो लार ग्रंथि से स्रावित होता है। Saliva makes the food soft. लार भोजन को मुलायम बनाता है। It helps to convert starch into sugar. यह स्टार्च को चीनी बनाने में मदद करता है। Glucose is the simplest form of sugar and can be easily absorbed by the body. Glucose चीनी का सबसे साधारण रूप है जिसे आसानी से हमारा शरीर अवशोषित कर लेता है।
The food from mouth goes through the oesophagus और food pipe and enters the stomach. जो भोजन हम मुंह से खाते हैं वह भोजन नली से होते हुए हमारे पेट में पहुंच जाता है। Several digestive juices produced by the stomach help in digesting the food. भोजन को पचाने के लिए हमारे पेट से अनेक प्रकार के पाचक रस स्रावित होता है। The food remains in the stomach for three to four hours. भोजन हमारे पेट में तीन से चार घंटा रहता है। Proteins are digested here. Protein यहीं पे पच जाता है। From the stomach the food goes into the small intestine. भोजन पेट के बाद छोटी आंत में चला जाता है। The food is completely digested here. भोजन यहाँ पर पूरी तरह पच जाता है। The digested food passes into the blood through the walls of the small intestine and is circulated to every cells of the body. पचा हुआ भोजन छोटी आंत के द्वारा हमारे रक्त में चला जाता है और फिर यह घूमते हुए शरीर के एक एक कोशिका तक पहुंच जाता है। Undigested food goes into the large intestine. Undigested food का अर्थ है जो भोजन नहीं पचता है, जो बच जाता है, वह बड़ी आंत में चला जाता है। Water is absorbed here, thereafter solid waste moves to the rectum and is thrown out from anus. यहाँ पर यह पानी सोखता है और ठोस व बेकार चीज़ में बदल जाता है, फिर मलाशय से होते हुए गुदा से बाहर निकल जाता है। What do plants eat? पौधे क्या खाते हैं? All living things on earth are directly और indirectly dependent on plants for food. पृथ्वी के सभी सजीव प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से भोजन के लिए पौधों पर निर्भर होते हैं। Green plants are the only living things that can make their own food by the process of photosynthesis. सिर्फ हरे पौधे ही ऐसे सजीव हैं जो स्वयं अपना भोजन प्रकाश संश्लेषण क्रिया के द्वारा बना लेते हैं। To prepare food plants require water which they absorb with their roots from the soil. भोजन बनाने के लिए पौधों को पानी की ज़रूरत होती है जिसे वह जड़ों के द्वारा मिट्टी में मौजूद पानी को सोख लेते हैं। They take in carbon dioxide from the air through tiny openings on their leaves called stomata. उसे कार्बन डाइऑक्साइड की ज़रूरत होती है जिसे वह स्टोमाटा के द्वारा हवा से ले लेते हैं।
Chlorophyll, a green pigment present in the leaves, help to trap energy from sunlight. Chlorophyll अर्थात पर्णहरित, इसे हिंदी में पर्णहरित के नाम से जाना जाता है। पत्तियों में मौजूद हरा रंग जो सूर्य के प्रकाश से ऊर्जा प्राप्त करती है। Plants use all these raw materials, water, carbon dioxide, CO2 and chlorophyll along with the sun's energy to produce food in the form of sugar. पौधा इन सभी कच्ची पदार्थों को जैसे कि पानी, कार्बन डाइऑक्साइड और क्लोरोफिल को सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में अपना भोजन शर्करा के रूप में बनाता है। यहाँ पे दिया गया है एक फॉर्मूला जैसे दिया गया है, carbon dioxide plus water, sunlight, chlorophyll, इतने सारे चीज़ मिलके ग्लूकोज बनाते हैं और अंत में ऑक्सीजन को मुक्त करते हैं। Oxygen which is released as an end product of photosynthesis is used by animals and human for breathing. प्रकाश संश्लेषण प्रक्रिया में पौधे ऑक्सीजन को अंतिम उत्पाद के रूप में मुक्त करते हैं, जिसे जानवर और मनुष्य सांस लेने में उपयोग करते हैं। The plants convert sugar into starch and store food in this form. पौधे शर्करा को स्टार्च के रूप में बदल देते हैं और भोजन को इसी रूप में जमा करते हैं। Green plants are hence called producers और ऑटोट्रॉप्स। इसीलिए हरे पौधे को उत्पादक या स्वपोषी कहते हैं। How do non green plants obtain food? गैर हरित पौधे अपना भोजन कहाँ से प्राप्त करते हैं? Non green plants like mushrooms and morels can not make their own food due to the absence of chlorophyll. गैर हरित पौधे जैसे कि मशरूम और मोडल्स क्लोरोफिल नहीं होने के कारण वे अपना भोजन स्वयं नहीं बना सकते। They obtain their food from the dead and decayed matters. वे अपना भोजन मृत और सड़े हुए पदार्थों से प्राप्त करते हैं। Parasite plants like dodder, orchids and Rafflesia grow from a seed in the ground, but the young seedling twines itself around the stems of another plants and suck water and minerals out of it. परजीवी पौधे जैसे कि डोडर, ऑर्चिड्स और राफ्लेसिया जमीन में मौजूद बीज से बढ़ते हैं, परंतु बड़े अंकुर पौधे दूसरे पौधे के तना के चारों ओर अपने जैसे जुड़वां पौधे उगा लेते हैं और उस पौधे से पानी और खनिज लवण चूसते हैं। What are insectivorous plants? कीटभक्षी पौधे क्या होते हैं? Carnivorous और insectivorous plants are green plants that grow in soil which is very poor in minerals. मांसाहारी या कीटभक्षी पौधे हरे पौधे होते हैं, मिट्टी में उगते हैं जिनमें खनिज बहुत कम होता है।
Hence they need to trap insects to get enough of the deficient minerals like nitrogen. इसीलिए उसे कीड़ों को फंसाने की आवश्यकता होती है जिससे वे अपने खनिज की कमी को पूरा करते हैं, जैसे कि नाइट्रोजन को। Venus flytrap is an insectivorous plant. Venus flytrap एक कीटभक्षी पौधा है। वीनस फ्लाईट्रैप नाम है कीटभक्षी पौधा का। It has jaw like leaves. इसका जबड़ा पत्तियों की तरह होता है। When an insect sits on its leaves the jaws trap the insect. जब कोई कीड़ा इसके पत्तियों में बैठता है तो इसका जबड़ा उसे फंसा लेता है। The plant then gives out juices that draws and dissolves the insect. तब पौधा एक प्रकार का रस निकालता है जो कीड़े को खींचता है और उसे उस रस में घोल देता है। Pitcher plant is another insectivorous plant whose leaves are shaped like a vase. Pitcher plant भी एक प्रकार का कीटभक्षी पौधा है जिसकी पत्तियां फूलदान की तरह होता है। The vase like leaf is filled with sweet smelling nectar. फूलदान के जैसी पत्तियों में मधुर महकने वाला रस होता है। Insects are drawn into leaves to suck nectar and on doing so the insects slide down and fall into liquid and down. कीड़े उस रस को चूसने के लिए उन पत्तियों की तरफ खींचे चले जाते हैं, इसलिए कीड़े फिसल कर उस तरल में गिर जाते हैं। What is a food chain? खाद्य श्रृंखला क्या है? All living things depend on one another for their existence. सभी सजीव अपना जीवन जीने के लिए एक दूसरे पर निर्भर रहते हैं। Indeed all living things depend directly और इनडायरेक्टली ऑन प्लांट्स। सचमुच सभी सजीव प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से पौधों पर निर्भर होते हैं। The sun's energy that is stored in food prepared by plants is passed to all living beings. पौधे जो भोजन बनाते हैं उसमें सूर्य की ऊर्जा जमा हो जाती है और वही सभी सजीवों में प्रवाहित होती है। A food chain is a sequence in which one eats the other and there is flow of energy from one organism to another in the form of food. खाद्य श्रृंखला एक ऐसी क्रमविधि है जहां सजीव एक दूसरे को खाते हैं और भोजन ऊर्जा के रूप में एक जीव से दूसरे जीव में प्रवाह होता है। All the food chains have following components. सभी खाद्य श्रृंखला में निम्नलिखित अवयव होते हैं। प्रोड्यूसर्स उत्पादक, These are green plants that produce food. हरे पौधे होते हैं जो भोजन बनाते हैं। All food chains start with green plants. सभी खाद्य श्रृंखला पौधों से शुरू होता है। कंज्यूमर्स, उपभोक्ता मतलब खाने वाला। These are living beings that obtain their food directly और इनडायरेक्टली फ्रॉम प्लांट्स। ये सजीव प्राणी होते हैं जो प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से पौधों से भोजन प्राप्त करते हैं। Herbivores are primary consumers whereas carnivores are secondary consumers. शाकाहारी प्राथमिक उपभोक्ता होते हैं जबकि मांसाहारी द्वितीयक उपभोक्ता होते हैं। डिकम्पोजर्स, विघटक। The body of dead plants and animals is broken down by microorganisms like bacteria, fungi, etc., which are called decomposers. जो सूक्ष्म जीव मृत पौधों और जानवरों को नष्ट करते हैं जैसे कि बैक्टीरिया, फंगी इत्यादि को विघटक कहते हैं। यहाँ पे फूड चेन का पिक्चर दिखाया गया है। यहाँ पे स्क्रीन में एक बार में दिखाया जाना मुमकिन नहीं है, यह छोटा हो जाएगा जिससे कि आप लोगों को पता नहीं चलेगा, और आप लोग अपने बुक में आसानी से देख सकते हैं और इसको समझ सकते हैं ये किस प्रकार से जुड़ा हुआ है। सभी प्लांट पे आके निर्भर करते हैं। और इस पेज में हम लोग आ जाते हैं। What is food web? खाद्य जाल क्या है? Food chain do not occur independently in nature. खाद्य श्रृंखला प्रकृति में स्वतंत्र रूप से नहीं होती। Many food chains get interlinked because most organisms eat more than one kind of food. कई खाद्य श्रृंखलाएं आपस में जुड़ी होती हैं क्योंकि अधिकांश जीव एक से अधिक प्रकार के भोजन खाते हैं। Many interlinked food chains form a food web. कई खाद्य श्रृंखलाएं आपस में जुड़कर एक खाद्य जाल बनाती है। Balance in nature is maintained by food chains and food webs. खाद्य श्रृंखला और खाद्य जाल प्रकृति में संतुलन बनाए रखता है। यहाँ पे आप देख रहे हैं इसमें भी फूड चेन दिखाया गया है। एक जीव कई तरह की चीज़ों को खाता है लेकिन फिर भी सभी पौधों पर निर्भर करते हैं। यहाँ पे ये चैप्टर समाप्त हो जाता है। और आइए देखते हैं इसमें क्या क्वेश्चंस दिया हुआ है। एक्सरसाइज वन में यहाँ पे हम लोग देख रहे हैं इसमें क्वेश्चंस दिया हुआ है, आंसर द फॉलोइंग, और टू नंबर में यहाँ पे टिक लगाने के लिए दिया हुआ है। इन दोनों में से कोई एक सही है। और आंसर इन वन वर्ड, इसमें एक शब्द में जवाब देना है। फोर नंबर में ट्रू फॉल्स बतलाना है। इसके अलावा इसमें और भी क्वेश्चंस दिए हुए हैं। यहाँ पे देख रहे हैं फाइव नंबर में मैच द फॉलोइंग, सिक्स नंबर में गिव टू एग्जाम्पल्स, यहाँ तीन जगह दिया हुआ है लेकिन दो एग्जाम्पल मांग रहा है, यहाँ पे दो ही एग्जाम्पल देना है। क्वेश्चन नंबर सेवन में टिक लगाने के लिए बोला जा रहा है। इसके अलावा इसमें और क्वेश्चन दिया हुआ है, यहाँ पे एक्सरसाइज टू में दिया हुआ है, यहाँ फिल इन द ब्लैंक्स इसमें भरने के लिए दिया हुआ है। टू में टिक द करेक्ट आंसर, इन दोनों में से एक सही है जिस पे हम लोग सही पे टिक लगाना है। और थ्री नंबर में दो एग्जाम्पल्स मांग रहा है, जैसे कि ड्राइंग, कौन कौन से फूड को ड्राइंग करके रखा जाता है। और फोर नंबर में मैच द फॉलोइंग, इसको मैच करना है। तो आइए मैं आप लोगों को सारा क्वेश्चन का आंसर बना के दिखाता हूँ।
ये है चैप्टर 2.1 का question answer. Answer the following. What is balance diet? A balance diet that contains all the nutrients, water and roughage in right amount. What is water essential for the body? Water helps to regulate the body temperature, help in digestion and is a part of digestive juices. Explain the various causes of wastage of food. Natural factors and microorganisms are the cause of wastage of food. Human beings waste a huge amount of food through their carelessness and irresponsible attitude towards food. Animals, pests like rat and locusts damage food in large quantity. Write the functions of the tongue. It is a muscular organ that helps to move the food in the mouth and identify four tastes: sweet, salty, sour and bitter. Why is teeth important? Name the four kinds of teeth present in the mouth and list their functions. Teeth give shape to the face and help to break down food. There are four kinds of the teeth. Incisors help to bite food, canines tear food, premolars chew it, and molars grit the food. List the symptoms in a child suffering from marasmus and kwashiorkor. The symptoms in a child suffering from marasmus are the child has a stunned growth, wrinkled skin and suffers from diarrhea frequently. The symptoms in kwashiorkor are the child has low appetite, swollen belly and reduced growth. Are hunger and disease related? Give reasons to support your answer. Yes, hunger and disease are related to each other. Many diseases are caused when people do not get enough food to eat or do not eat the right kind of food. How are deficiency diseases different from malnutrition? Deficiency diseases are occur due to deficiency of nutrient in diet, but malnutrition is a condition that occurs when a person does not get enough food to eat. 2 number में टिक द करेक्ट आंसर, इसका आंसर डायरेक्ट दिया गया है, आप इसको यहाँ से देखकर अपने बुक में लगा सकते हैं। आंसर इन वन वर्ड, यहाँ पे इसका आंसर दिया गया है 3 नंबर का। और 4 नंबर में ट्रू फॉल्स, यहाँ पे ट्रू फॉल्स लगा दिया गया है, आप इसको देखकर बना सकते हैं। Question number 5 match the following, यहाँ पे मिलाने के लिए नंबर दे दिया गया है, जैसे कि ए का 5, इस तरह से डायरेक्ट उसका आंसर दिया गया है। क्वेश्चन नंबर 6 में गिव टू एग्जाम्पल्स, इसमें 2 एग्जाम्पल मांगा गया है, इसमें यहाँ पे डायरेक्ट आंसर दिया गया है। और क्वेश्चन नंबर 7 में tick the correct answer and write in the given space, यहाँ पे टिक करना है और उस खाली जगह पे भरना है, तो यहाँ पे आंसर उसका दिया गया है। और इसके आगे भी क्वेश्चन दिया हुआ है।
यहाँ पे एक्सरसाइज टू करके दिया हुआ है पेज नंबर फिफ्टी में आप लोग का, जिसमें फिल इन द ब्लैंक्स दिया हुआ है, यहाँ पे भर दिया गया है कि उसमें जो वर्ड भराएगा यहाँ पे लिख दिया गया है। और क्वेश्चन नंबर टू में टिक द करेक्ट आंसर, इसमें टिक लगाना है तो उसका आंसर यहाँ पे लिख दिया गया है। ये सब वर्ड में आप लोगों को टिक लगाना है। गिव टू एग्जाम्पल्स, और यहाँ पे फूड का दो एग्जाम्पल्स मांगा गया है, जिसमें से यहाँ पे लिख दिया गया है किस विधि से इसको संरक्षित किया जाता है। और question number four match the following, match करने के लिए दिया गया है, इसमें इसका आंसर दे दिया गया है डायरेक्ट, आप अपने बुक में इसको देखकर मिला लेंगे। और यहाँ पे पूरी तरह यह चैप्टर समाप्त हो जाती है। और आप लोगों को हमारे वीडियो से थोड़ा भी मदद मिलता है तो हमारे वीडियो को एक लाइक जरूर।